आप सभी को दीपावली की धेर सारी शुबकाम नाएं। दीपावली हिंदुओं का सबसे एहम तयोहार है। यह पर्व प्रतिवर्ष कार्तिक मास की अमावसया को मनाया जाता है। मानताओं के अनुसार यह पर्व श्रीराम सीता मैया और लक्षुमर्ण जी के लंकापती रावन पर विजय हासल करने के बाद अपने घर अयोध्या लोटने की खुशी में मनाया जाता है। वे वापिस लोटते थे तो नगरवासियों ने घर घर दीप जला कर खुशिया को दिवाली का पहला दिन धन्तेरस की पूजा और मुरत के बारे में बताएंगे। धन्तेरस का महत्व कार्तिक मास के कुरुष्ण पक्षकी तरयोदशी के दिन भगवान समुद्र मंधन के दोरान भगवान धन्तरी अपने हातों में अमुरुद कलश लेकर प्रकट हुए थे। यह भी मान्यता है कि चिकेसा विज्ञान के प्रसार के लिए भगवान धन्तरी ने अवतार लिया था। इन्हें पीतल पसंद है इसलिए धन्तेरस को पीतल या अन्यकिसी धातू के सामान खरी दे जाते हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार धन्तेरस के दिन लक्षुमी पूजन करने से धन्धान्य की कमी नहीं होती और लक्षुमी गणेश की प्रतिमा भी इस दिन घर में लानी चाहिए। धन्तेरस के दिन संध्याकाल में दीपक जलाने की भी प्रता है। इसे यम दीपक भी कहते हैं जो यम राज के लिए जलाया जाता है जिससे अकाल मृत्यु को टाला जा सके। तो इस दिवाली को अपने परिवार वालों के साथ खुशी से मनाईए। आपको दिपावली की धेर सारी शुप कामनाए। अल्ट्रा डिवोशनल के सारे अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन दबाईए।